jyotish के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें AstroEdify चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं इस बेल आइकन को। नमस्कार, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि जब brihaspati makar राशि में किसी व्यक्ति की कुंडली में स्थित होता है तो उसके कैसे परिणाम होते हैं। तो आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए वेबसाइट पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज हम जान रहे हैं कि brihaspati जब makar राशि में होता है तो वो कैसे परिणाम देता है। जो लोग भी jyotish से थोड़ा बहुत फेमिलियर हैं वो ये जानते हैं कि brihaspati जो है makar राशि में नीच का होता है। तो आज हम उसी के बारे में जानेंगे। सबसे पहले शुरू करने से पहले कि परिणाम क्या होते हैं, जानते हैं कि brihaspati और makar राशि क्या संबोधित करते हैं, किन किन क्षेत्रों को ये नियंत्रित करते हैं। सबसे पहले जानते हैं brihaspati के बारे में। देखिए, brihaspati जो है jyotish शास्त्र में चंद्रमा के बाद भौतिक रूप से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है दूसरे नंबर पे। और इसका जो मुख्य कारण है वो ये है कि वो हमारे जीवन के अनेक महत्वपूर्ण क्षेत्रों का कारक ग्रह है। कारक का अर्थ ये होता है कि भले ही वो ग्रह जो है कुंडली में आपके भाव को भाव के आधिपत्य द्वारा उसको नियंत्रित नहीं कर रहा है उस क्षेत्र को, पर फिर भी उसको हम देखते हैं क्योंकि वो उसका कारक ग्रह है। इसको उदाहरण के तौर से आप ज़्यादा अच्छे समझ सकेंगे। जैसे कि brihaspati जो है शिक्षा का कारक ग्रह है, एजुकेशन को कंट्रोल करता है। कुंडली अगर हम देखते हैं तो उसमें पांचवा भाव और पांचवें भाव का स्वामी शिक्षा के लिए देखे जाते हैं। तो अगर जो है मान लीजिए किसी भी व्यक्ति की कुंडली में brihaspati पांचवें भाव का स्वामी नहीं है या पांचवें भाव में वो स्थित नहीं है या शिक्षा से कोई लेना देना नहीं है कुंडली में, पर फिर भी हम brihaspati को देखेंगे। हर व्यक्ति के लिए इस पूरे सृष्टि में हर व्यक्ति के लिए brihaspati को देखा जाता है जब हम शिक्षा की बात करें, क्योंकि वो उसका कारक ग्रह है। अगर brihaspati मजबूत है तो निश्चित रूप से शिक्षा को अच्छा रखेगा, ज्ञान को जीवन में प्रदान करेगा व्यक्ति के। पर अगर वो कमज़ोर है तो शिक्षा में बाधाएं अवश्य उत्पन्न होती है, भले ही आपका पांचवें भाव का स्वामी उच्च का क्यों ना हो जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर जो है brihaspati कमज़ोर हुआ तो शिक्षा में जो है परेशानियां उत्पन्न करेगा। तो ये एक कारक ग्रह होने की वजह से, पर अब शिक्षा के उपरांत अनेक कई जो है महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जिनका कारक ग्रह brihaspati है। तो किन किन क्षेत्रों का कारक है उसको जानते हैं। brihaspati कारक होता है ज्ञान का, दर्शन का, आध्यात्म का, बुद्धि का, गुरुओं का, जो जो भी हमारे शिक्षक है जिनसे हमें ज्ञान प्राप्ति होती है जीवन में, किसी भी प्रकार के व्यक्ति विशेष जिनसे हमें ज्ञान की प्राप्ति हो, उनका कारक है brihaspati है। धन का कारक है, संपत्ति का कारक है, संतान का कारक है, शिक्षा का कारक है, भाग्य का कारक है, और धर्म का कारक है, दर्शन का कारक है। महिलाओं की कुंडलियों में पति का कारक होता है, वैवाहिक जीवन को पूरी तरीके से नियंत्रित करता है। महिलाओं के केस में brihaspati और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हमारे भीतर की जो अच्छी आदतें हैं, जो हमारे उसूल हैं, आदर्श हैं, मॉरल्स प्रिंसिपल्स जिसको कहें, उनका कारक है brihaspati है।
शरीर की बात करी जाए तो वो फैट है, लीवर, स्प्लीन और लिम्फेटिक सिस्टम को नियंत्रित करता है। तो अगर अब देखा जाए तो बृहस्पति हमारे जीवन के अनेक महत्वपूर्ण क्षेत्रों का कारक ग्रह बनता है, जिसकी वजह से वो चंद्रमा के बाद सबसे महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है। अब बात करते हैं आ, मकर राशि की। तो मकर राशि जो है किस किन किन क्षेत्रों को दिखाती है उसको देखते हैं। मकर राशि देखिए दसवें भाव की मूल राशि है कालपुरुष कुंडली के अनुसार। शनि इसका स्वामी ग्रह है और ये पृथ्वी तत्व की राशि है। तो ये जो राशि है ये अर्थ त्रिकोण में आती है। अब यहाँ पे आ, ये राशि इसी वजह से, क्योंकि ये एक भौतिक राशि है, एक पृथ्वी तत्व की राशि है और अर्थ त्रिकोण में आती है, दसवां भाव अर्थ त्रिकोण का हिस्सा होता है, इस वजह से ये दिखाती है भौतिकता को, भौतिक प्रगति को। जो भी हमारे इर्द गिर्द जो हमारा भौतिक जीवन है, जो भी भौतिक संसार है, मटीरियल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ, उसको ये पूरी तरीके से दिखाती है, मटीरियलिज्म को। और साथ ही साथ दसवें भाव के मूल गुण होते हैं, इसमें शनि के मूल गुण होते हैं, तो ये करियर, अथॉरिटी, पावर, गवर्नमेंट या जीवन में अनुशासन, लॉ या कानून या न्याय व्यवस्था, इनको भी संबोधित करती है। हमारे जो निर्णय लेने की क्षमता है उसको दिखाती है, वास्तविकता को दिखाती है। शनि एक वास्तविक ग्रह है, तो ये भौतिक वास्तविकता की बात करी जाए, करियर यानी कि हाई प्रोफेशनलिज्म, जैसे कॉरपोरेट सेक्टर्स में होता है या किसी भी सेक्टर में हाई प्रोफेशनलिज्म, जहाँ पे आपको अपने मेहनत और पुरुषार्थ और बलबूते के भरोसे ही जीवन में आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं, आ, आ, उसको ये राशि दिखाती है आ, पूरी तरीके से कि कर्म करके व्यक्ति आगे बढ़ रहा है, क्योंकि दसवां भाव कर्म स्थान भी होता है और ये राशि भी कर्म को ही दिखाती है। तो इसका, इस राशि का संबंध पूरी तरीके से हमारे भौतिक जीवन से दिखाई पड़ता है। तो अब जानते हैं कि जब बृहस्पति इस राशि में आता है तो कैसे परिणाम देता है। जैसा मैंने कहा कि जो लोग ज्योतिष से अवगत हैं वो जानते हैं कि बृहस्पति इस राशि में, मकर राशि में जब होता है तो वो नीच का हो जाता है। और नीच का क्यों होता है पहले तो ये जानते हैं, क्योंकि बृहस्पति जो है, अब यहाँ पे जैसे हमने बात करी कि वो मकर राशि जो है वो लॉ को दिखाती है, यानी न्याय को दिखाती है, कानून को दिखाती है, वास्तविकता को दिखाती है, परिश्रम को दिखाती है। तो बृहस्पति भी जो है इन क्षेत्रों में काफ़ी मदद करता है, सहायक ग्रह है और बृहस्पति काफ़ी शुभ माना जाता है ऐसे क्षेत्रों के लिए। पर फिर भी इस राशि में आने पर वो नीच का हो जाता है, ऐसा क्यों? और बृहस्पति और शनि में शत्रुता भी नहीं है। बृहस्पति और शनि एक दूसरे के लिए न्यूट्रल ग्रह हैं, वो दोनों एक दूसरे के शत्रु ग्रह नहीं माने जाते। पर फिर भी बृहस्पति इस राशि में नीच का क्यों होता है, पहले तो इसको समझते हैं। देखिए, बृहस्पति जो है मकर राशि में इस वजह से नीच का है क्योंकि जैसा हमने कहा कि ये जो राशि है अर्थ त्रिकोण की राशि है और सिर्फ और सिर्फ भौतिकता को दिखाती है, इसका कोई भी लेना देना आध्यात्मिक रूप से नहीं है। और अगर हम अर्थ त्रिकोण में बात करें तो अर्थ त्रिकोण में सबसे मजबूत राशि ये है। अर्थ त्रिकोण में तीन राशियां आती हैं, वृषभ राशि, कन्या राशि और मकर राशि। और मकर राशि अर्थ त्रिकोण में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे मजबूत मानी जाती है क्योंकि वो दसवें भाव में आती है।
तो अब जब अर्थ का मतलब क्या है, अर्थ का मतलब है जो भी भौतिक संसार है हमारा, जो भी खास तौर से धन से संबंधित जो क्षेत्र हैं या कोई भी ऐसी विषय वस्तुएं जो कि हमें भौतिक रूप से लाभ पहुंचाएं या भौतिक रूप से हमें एक तरीके से सुख की अनुभूति दें, वो जो है इसके अंतर्गत आती हैं। तब बृहस्पति जो है इसका ठीक विपरीत ग्रह है। बृहस्पति अर्थ का कारक नहीं है, हालांकि वो धन संपत्ति के लिए बड़ा जिम्मेदार ग्रह माना जाता है, पर फिर भी जब बृहस्पति जो है एक आध्यात्मिक ग्रह है, मूल रूप से अगर देखा जाए तो वो ज्ञान का ग्रह है, आध्यात्म का ग्रह है, दर्शन का ग्रह है, धर्म का ग्रह है। तो जब इस राशि में आता है तो यहाँ पे वो सिर्फ और सिर्फ ऐसी परिस्थितियों में है जो कि सिर्फ भौतिक संसार में ही वो उलझा हुआ है। इस वजह से वो यहाँ पे ऐसी परिस्थिति में फंसता है जहाँ पे उसके पास कोई भी अवसर नहीं बचता कि वो जीवन में कभी भी आध्यात्मिक और अलौकिक ज्ञान की ओर जीवन में व्यक्ति को बढ़ा सके, खुद बढ़ सके। ये बहुत बड़ा कारण बनता है कि बृहस्पति इस राशि में नीच का हो जाता है, क्योंकि बृहस्पति जो है कैसी भी स्थिति में हो, वो उसका मूलभूत गुण यही है कि वो आध्यात्म और ज्ञान और दर्शन और धर्म को दिखाता है। ये मूल गुण है उसका। हमें हमारे अंदर हमेशा वो प्रेरित करता रहता है कि जीवन में आप माया के अतिरिक्त भी कुछ सोचें, जीवन में एक हायर पर्पस के बारे में कुछ सोचें। जीवन में क्या नाम कमाना, बहुत ज़्यादा करियर में तरक्की हासिल करना, बहुत सारा धन कमाना, यही पर्पस है या इसके अतिरिक्त भी कुछ एक हायर पर्पस है? ये बृहस्पति ही करता है, बाकी कोई ग्रह नहीं है। एक हायर पर्पस की अगर बात करी जाए तो वो बृहस्पति है। और हायर पर्पस जो हो अगर हम यहाँ बात कर रहे हैं वो है अलौकिक ज्ञान, अलौकिक ज्ञान, आत्मिक ज्ञान, आत्मबोध, इसका कारक है बृहस्पति। अब जब बृहस्पति ऐसी परिस्थिति में आके वो फंस जाए जहाँ पे वो कोई भी अवसर ढूंढ ही ना सके कि वो कभी भी व्यक्ति को एक तरीके से प्रेरित कर सके इस पथ पर चलने के लिए, इस ए, ए, एक सोच को जन्म दे सके कि नहीं करियर है, भौतिकता है, रुपए है, पैसे, इनसे भी परे कोई चीज़ है जो कि हमारे जीवन के लिए अनिवार्य है, उसको एक उसका बेस है, तो वो यहाँ पे बृहस्पति कर नहीं पाता है। और यही सबसे बड़ा कारण बनता है कि वो यहाँ पे नीच का हो जाता है पूरी तरीके से। और जैसा मैंने कहा, अर्थ त्रिकोण में सबसे मजबूत राशि जो है यही है, वृषभ राशि, कन्या राशि और मकर में, तीनों में सबसे मजबूत अर्थ त्रिकोण में अगर कोई आती है तो वो यही है। सबसे मजबूत अगर कोई पृथ्वी तत्व की राशि है तीनों में वो यही है, मकर राशि। इस वजह से बृहस्पति यहाँ पूरी तरीके से पृथ्वी से जुड़ गया है। अगर पृथ्वी से ही जुड़ गया, और पृथ्वी क्या है, भौतिक है, पृथ्वी अलौकिक नहीं है, तो अगर पृथ्वी से ही जुड़ के रह गया और अलौकिकता की ओर कभी जाने का प्रयास कर ही नहीं सका, कितना भी वो चाहे, तो वो क्या करेगा, नीच का महसूस करेगा। इसी वजह से वो नीच का हो जाता है यहाँ पे। अगर हम लॉजिकली देखेंगे कि भाई क्या शनि और बृहस्पति एक दूसरे के शत्रु हैं, नहीं, उस बेसिस पे वो नीच का नहीं होता है। ना ही वो इस बेसिस पे नीच का होता है कि वो ये राशि जो है जैसे शनि के काफ़ी अच्छे गुणों को भी दिखाती है जो कि बृहस्पति सपोर्ट करता है, तो इस वजह से भी वो नीच का नहीं होता। जो मुख्य कारण है वो मैंने आपको बताया कि किस वजह से बृहस्पति मकर राशि में नीच का माना जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं आगे कि जब बृहस्पति इस राशि में हो तो आज हम जानेंगे कि बृहस्पति के तीन प्रकरणों के बारे में जानेंगे। तीन प्रकरण यानी थ्री केसेस। पहला केस ये कि बृहस्पति का इस राशि में नीच भंग बन रहा हो। दूसरा केस ये कि जब बृहस्पति का नीच भंग नहीं बन रहा है पर शनि से उसको बल प्राप्त होता है। तीसरा केस ये कि बृहस्पति का नीच भंग नहीं है और ना ही उसको शनि से बल, बल की कोई प्राप्ति है और वो खुद भी पीड़ित हो रहा है। तो इन तीनों सूरतों में, इन तीनों केसेस में, तीनों प्रकरणों में कैसे जो है परिणाम वो दे पाएगा, उसको जो है हम आज अलग अलग केसेस को देखते हुए समझेंगे। तो सबसे पहले जो है शुरू करते हैं पहले केस से कि जब बृहस्पति का जो है यहाँ पे नीच भंग बन रहा हो तो तो यहाँ अगर देखें कि यदि जो है बृहस्पति का नीच भंग बन रहा है, और अगर आप नहीं जानते कि नीच भंग कैसे बनता है, उसकी क्या कंडीशंस होती हैं, तो आप यहाँ कार्ड सेक्शन में मेरे वीडियो को देख सकते हैं नीच भंग राजयोग के ऊपर, जिसमें मैंने विस्तार से बताया है कि नीच भंग किन परिस्थितियों में बनता है और आ, कि मतलब कितनी मात्रा में भी हम नीच भंग को कंसीडर करते हैं, वो भी उस वीडियो में बताया गया है। तो नीच भंग जो है हंड्रेड परसेंट नीच भंग होता है कि पूरे तरीके से नीच भंग हो गया, किसी भी तरीके का जो है नीचता बच नहीं रही है ग्रह में, या सत्तर परसेंट नीच भंग है, या पचास परसेंट नीच भंग है, या तीस परसेंट नीच भंग है, ये सारी चीज़ें उसमें बताई गई हैं। आप उसको विस्तार से देखें, समझें और फिर जो है इसको आप और अच्छे तरीके से समझ पाएंगे जिन परिणामों की आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहला केस ये है कि नीच भंग यदि बृहस्पति का बनता है तो यहाँ पे बृहस्पति प्रबल माना जाएगा, यहाँ पे बृहस्पति कमज़ोर नहीं माना जाएगा किसी भी तरीके से। और ये नीच भंग जितना मजबूत होगा, मान लीजिए शनि और बृहस्पति दोनों साथ में बैठे हैं मकर राशि में, तो ये नीच भंग का केस बनेगा। और जितने नज़दीक एक दूसरे के मान लीजिए बैठ जाते हैं डिग्री वाइज, तो उतना मजबूत और मान लिया जाएगा इसको। तो ये जो है एक हंड्रेड परसेंट नीच भंग की अगर हम बात करें, जहाँ पे बृहस्पति बड़ा पावरफुल हो जाता है, तो वो यहाँ पे किसी भी तरीके के नकारात्मक परिणाम नहीं देगा, किसी भी तरीके के नकारात्मक परिणाम यहाँ नहीं दिखाई पड़ेंगे इस सूरत में। तो पहला केस ये रहा कि नीच भंग है और बृहस्पति प्रबल हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन कौन से परिणाम होते हैं इनके इनके बारे में जानते हैं। देखिए, पहली चीज़ यहाँ पे क्या करेगा, व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छे अच्छे गुण देता है, अनुशासन देता है, मेहनत और पुरुषार्थ और कर्म करने में ऐसे व्यक्ति अधिक विश्वास करते हैं, क्योंकि दसवां भाव मकर राशि और शनि क्या है, कर्म कारक है, कर्म को दिखाते हैं। Believe more in actions rather than words, rather than just mere ambitions. तो यहाँ पे व्यक्ति के भीतर महत्वाकांक्षाएं होती हैं, पर उन महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए वो मेहनत भी करते हैं, पुरुषार्थ करते हैं, कर्म करते हैं, ताकि उनको जीवन में हासिल कर सकें। तो ये एक बहुत अच्छी स्थिति यहाँ देखने को मिलती है। साथ ही साथ व्यक्ति के भीतर नैतिकता, दूरदर्शिता, आदर्शवादिता भरता है, सत्य एवं न्यायप्रिय बनाता है, क्योंकि ये राशि किसकी थी, कानून की होती है, न्याय की होती है, और एक तरीके से लॉ जिसको कहें उसको दिखाती है ये। तो सत्य एवं न्यायप्रिय बनाता है। बृहस्पति इसका कारक ग्रह है। शनि और बृहस्पति दोनों ही लॉ के कारक होते हैं। व्यक्ति को वास्तविक बनाएगा, प्रैक्टिकल एटीट्यूड देता है। बृहस्पति यहाँ पे आशावाद का ग्रह है, तो आशावाद देता है, पर वो वास्तविक आशावाद होगा, एक ओवर ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच नहीं देगा। जिम्मेदार बनाता है व्यक्ति को, कमिटेड बनाता है, ड्यूटीफुल, रिस्पॉन्सिबल, प्रतिबद्ध होते हैं, कार्य समर्पण की भावना होती है, अपने कार्य में प्रतिबद्धता व्यक्ति के भीतर दिखाई पड़ती है। साथ ही साथ मजबूत निर्णायक और नेतृत्व क्षमता यहाँ पे बृहस्पति व्यक्ति को प्रदान करता है। समाज सेवा में व्यक्ति विश्वास करते हैं, प्रयास भी करते हैं, यानी कि जो भी उनके पास ज्ञान है, जो भी उनके पास गुण है, उनकी सहायता से वो जीवन में लोगों का लोगों की सहायता कर सके, समाज हित में कार्य कर सके, इसके लिए वो प्रयास करते हैं। बृहस्पति यहाँ पे इसके लिए बड़ी अच्छी स्थिति माना जाता है। साथ ही साथ परिश्रम द्वारा जो है जीवन में अच्छी शिक्षा और सामाजिक स्तर, उच्च सामाजिक स्तर और उन्नत व्यवसायिक सफलता भी बृहस्पति प्रदान करता है। तो यहाँ परिश्रम पर ज़रूर होगा, क्योंकि शनि और मकर राशि बगैर परिश्रम किए कुछ नहीं देते हैं, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। और इसीलिए जैसा मैंने कहा, कर्म में व्यक्ति का अधिक विश्वास होता है यहाँ पे, और जितना कर्म करते हैं बृहस्पति क्योंकि भाग्य का कारक है, उतना ही भाग्य साथ देता है। तो यहाँ पे परिश्रम द्वारा जो है व्यक्ति के जीवन में शिक्षा भी अच्छी होती है, सामाजिक स्तर भी व्यक्ति का निरंतर धीरे धीरे प्रगति की ओर अग्रसर होता चला जाता है, और साथ ही साथ उन्नत व्यवसायिक सफलता जो है व्यक्ति को प्रदान होती है जीवन में, यानी करियर में हाई प्रोग्रेस। तो हम खास तौर से जो ऊंचे पद हैं, किसी भी फील्ड में हो सकते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, पर जो ऊंचे पद हैं वो भी बृहस्पति कारक ग्रह है उनका, अगर यहाँ पे अच्छी स्थिति में है, जैसे हम इस केस के बारे में बात कर रहे हैं, ज़रूर प्रदान करता है मेहनत करने के उपरांत। अगली चीज़ जो यहाँ कुछ एक बहुत अच्छे अच्छे करियर फील्ड है जिनके लिए बड़ी अच्छी स्थिति मानी जाती है, पहले नंबर पे आता है प्रबंधन, मैनेजमेंट। किसी भी प्रकार का मैनेजमेंट हो हो सकता है यहाँ पे, किसी भी तरीके का, यहाँ पे बहुत सारे टाइप के मैनेजमेंट हैं, तो यहाँ पे किसी भी तरीके का मैनेजमेंट हम देख सकते हैं। स्पेसिफिकली कहा जाए तो ख़ास तौर से ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। बाकी इन जनरल किसी भी तरीके का मैनेजमेंट है, या एग्जीक्यूटिव इससे देख सकते हैं, या ऑर्गेनाइजर्स इससे देख सकते हैं, बड़ी अच्छी स्थिति होती है उनके लिए। प्रशासन है, प्राधिकरण है, राजनीति, वकालत, न्याय व्यवस्था, कानून से जुड़ा कोई भी काम, रक्षा सेवाएं, पुलिस, खेल जगत, कृषि, चिकित्सा और शिक्षा के लिए भी जो है शिक्षा से जुड़े क्षेत्रों में काम करने के लिए बड़ी शुभ स्थिति होती है। पर इनके लिए बृहस्पति की स्थिति को ज़रूर देखें, जितना प्रबल उसका नीचभंग बनता जाएगा उतनी इन क्षेत्रों में व्यक्ति को सफलता मिलती जाएगी।
अब अगले केस के बारे में बात करते हैं, ये तो पहला केस था। अब दूसरा केस है यहाँ पे कि यदि नीच भंग नहीं है पर शनि से बल प्राप्त व्यक्ति को हो रहा है, सॉरी बृहस्पति को हो रहा है, तो यहाँ पे कुछ नकारात्मक परिणाम दिखाई पड़ेंगे। पूरी तरीके से नकारात्मक स्थिति हम बिल्कुल इसे नहीं मानते, क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति का मान लीजिए नीचभंग नहीं बनता, पर शनि ऐसी स्थिति में है जहाँ पे वो खुद पीड़ित नहीं है, वो खुद मजबूत स्थिति में है और बृहस्पति को वो सपोर्ट दे रहा है। चंद्र या लग्न के स्वामी को भी ज़रूर देखते हैं, अगर वो भी अच्छी स्थिति में है तो वो और शुभ स्थिति मानी जाती है। तो अगर जो है चंद्र और लग्न के स्वामी मजबूत हैं, शनि जो है अच्छी स्थिति में है और बृहस्पति का मान लीजिए नीचभंग नहीं भी बनता है किसी कारणवश, फिर भी जो है यहाँ पे आ, पूरी तरीके से बृहस्पति खराब नहीं माना जाएगा, कुछ नकारात्मक परिणाम दिखाई पड़ेंगे। तो जितने परिणामों की अभी तक चर्चा करी उसमें हाँ निश्चित तौर से कहीं ना कहीं कमियां जरूर दिखाई पड़ेंगी, कुछ ना कुछ नकारात्मकता ज़रूर दिखाई पड़ेगी, पर पूरी तरीके से जो नकारात्मक परिणाम होते हैं अति नकारात्मक, वो यहाँ नहीं होंगे। तो आप कौन कौन से परिणाम यहाँ देख सकते हैं उनको बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे पहली चीज़ दिखाई पड़ती है, शिक्षा में कुछ समस्याएं उत्पन्न कर सकता है, बाधाएं उत्पन्न कर सकता है, पर यदि पांचवें भाव का स्वामी अच्छा है और पांचवा भाव अच्छा है तो ये शिक्षा को पूरा भी करवाता है। अगर जो है जिस परिस्थिति के हम यहाँ बात कर रहे हैं, शनि से बल प्राप्ति है, सपोर्ट है बृहस्पति को, तब। अब अगली चीज़ आती है कि ये अधिक परिश्रम जीवन में बढ़ जाता है, मतलब परिश्रम जो है जीवन में बढ़ जाता है, तो जीवन में अधिक परिश्रम के उपरांत ही लाभ होगा, किसी भी प्रकार का लाभ, चाहे जीवन में आप किसी भी तरीके की एस्पेक्ट की बात करें, चाहे वो करियर हो, एजुकेशन हो या फाइनेंसेस हो, कुछ भी हो, आपको उन चीज़ों को हासिल करने के लिए काफ़ी प्रयत्न करने पड़ेंगे, काफ़ी मेहनत और परिश्रम करना पड़ता है। ये धीमी, विलंबित और आ, सीमित आ, जो है व्यावसायिक और आर्थिक प्रगति भी देता है, यानी कि आर्थिक और व्यावसायिक प्रगति हो हो रही है और होती है, पर वो धीमी हो जाएगी, उसकी गति धीमी हो जाएगी, वो उसमें विलंब होने लगेगा। और या किसी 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 सूरतों में केस टू केस डिपेंड करता है हर व्यक्ति पे, कभी ना कभी लिमिटेशंस भी क्रिएट हो जाते हैं, तो सीमित भी कर देता है वो। यानी कि जो करियर में और फाइनेंसेस में ग्रोथ की अगर बात करें, करियर और फाइनेंशियल ग्रोथ, तो वो उसमें या तो स्लो डाउन हो सकता है, या उसमें जो है डिले हो सकता है, या उसमें लिमिटेशन आ सकती है, पर ये ग्रोथ देता है अगर जो है वो ऐसी स्थिति में है जहां उसको शनि से बल प्राप्ति है। और जैसा मैंने कहा, लग्न और चंद्र के चंद्र को ज़रूर देखें, लग्न के स्वामी और चंद्र को, वो अगर सपोर्टिव है तो ये स्थिति और अच्छी हो जाएगी। भौतिकता में यहाँ पे जो है व्यक्ति में भौतिकता में तल्लीनता दिखाई पड़ती है, यानी कि भौतिकता में ज़्यादा जो है रुझान होता है, काफ़ी ज़्यादा। तो मटीरियल एस्पेक्ट जो लाइफ का है उसमें बहुत ज़्यादा रुझान लेते हैं, और और उसी के जो एक तरीके से ड्राइविंग फोर्स कहा जाए व्यक्ति का, तो वो भौतिकता ही बन जाती है कि जीवन में भौतिक सुख है या भौतिक प्रगति है, उसी के लिए वो जीवन में काम करते हैं। क्योंकि अब यहाँ बृहस्पति आध्यात्मिक रूप से काम नहीं कर पाएगा, बहुत मुश्किल हो जाता है उसके लिए। तो ये एक स्थिति यहाँ दिखाई पड़ती है। इसके अतिरिक्त जो है ये खास स्थिति है, ये कुंडली पे निर्भर करती है व्यक्ति पे, पर ये स्थिति मैंने अपने अध्ययन में काफ़ी ज़्यादा पाई है कई सारे केसेस में, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये व्यक्ति को जो है यहाँ पे बृहस्पति की खास स्थिति ऐसी होती है, जब शनि से उसको बल प्राप्ति हो तो वो अनैतिक या अवैध कार्यों द्वारा धन प्राप्ति देता है और नैतिक और वैध कार्यों द्वारा नुकसान देता है। अब मेरा यहाँ पे प्रश्रय देना नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है नैतिक और वैध कार्यों को छोड़ करके अनैतिक और अवैध कार्य करना शुरू कर दें, बिल्कुल नहीं। इसका अर्थ ये है कि अब ये नेचुरल इंक्लिनेशन क्रिएट कर देगा व्यक्ति के भीतर कि जो है जो भी अनैतिक या अवैध कार्य हैं जो कि कानूनी रूप से वैध नहीं माने जाते, उसके द्वारा ही धन की प्राप्ति। तो यहाँ पे धन की प्राप्ति हो रही है, पर वो अनैतिक और अवैध कार्यों द्वारा, किसी भी अनैतिक और अवैध माध्यम द्वारा जो है धन की प्राप्ति देता है। और अगर मान लीजिए व्यक्ति चाहते भी हुए भी, वो कितना भी चाहें कि वो किसी अच्छे कार्य से धन प्राप्ति करें, नैतिक कार्य से धन प्राप्ति करें, लीगल सोर्स से धन प्राप्ति करें, तो वहाँ पे जितना कोशिश करने जाते उतना उल्टा नुकसान होने लगता। ये खास स्थिति मैंने देखी भी है अपने अध्ययन में भी, इसलिए मैं आपको बता भी रहा हूँ। और ये बृहस्पति की स्पेशल पोजीशन है जो ये देता ज़रूर है। अगर ऐसी परिस्थिति है जिसके बारे में अभी हम चर्चा कर रहे हैं, यानी शनि से उसको बल प्राप्ति है और आ, उसका नीच भंग नहीं बन रहा, तो ये एक स्थिति बनती है। और ये जितना करियर के लिए मान लीजिए व्यक्ति की कुंडली में रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा तो ये स्थिति और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर व्यक्ति की कुंडली में करियर को लेकर के मान लीजिए बृहस्पति जिम्मेदार नहीं है, बृहस्पति या शनि में से कोई भी ग्रह, तो ये स्थिति उतनी देखने को नहीं मिलेगी। पर अगर करियर को लेकर के भी वो जिम्मेदार बन जाते हैं, दसवें भाव के स्वामी बन जाते हैं या वहाँ जाके बैठ जाते हैं, तो ये स्थिति और ज़्यादा देखने को मिलेगी, परिस्थिति जो हमने अभी बात करी। इसके अतिरिक्त जो है आदर्शवादिता, सत्यता, जिम्मेदार स्वभाव जिसके बारे में हम बात कर रहे थे इससे पहले, जब बृहस्पति पूरी तरीके से नीच भंग में होता है और नेतृत्व क्षमता है, निर्णायक क्षमता है, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी है, प्रतिबद्धता है, कमिटमेंट है, ड्यूटीफुलनेस है, उसमें जो है गिरावट कर देता है। उसमें जो है अब नकारात्मकता दिखाई पड़ेगी। हाँ, ये पूरी तरीके से समाप्त नहीं हो जाएंगे, ये नहीं है कि ये ज़ीरो हो गए, ये हंड्रेड परसेंट से घट करके काफ़ी हद तक इनकी जो परसेंटेज है उसमें गिरावट बहुत देखने को मिलती है। आप कितना परसेंट है वो तो व्यक्ति की कुंडली भी दिखाई पड़ेगा, पर यह है कि ये इनमें नकारात्मकता ज़रूर दिखाई पड़ेगी। इसके अलावा अब जैसे बृहस्पति जो है, और इसके लिए चंद्र और लग्न के स्वामी को ज़रूर देखें, ये बहुत बहुत अनिवार्य है इस केस में देखने के लिए। अगर वो भी किसी तरीके से ऐसी स्थितियों में बैठे हैं जहाँ पे ऐसी परिस्थितियों को वो और बढ़ाने का बढ़ावा देते हैं, तो ये भ्रष्टता है और स्वार्थ है, इसकी आसक्ति की संभावनाएं बढ़ने लगती हैं। अब यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ कि ये दे ही देगा, ये आसक्ति बढ़ाने लगता है। और ये जब बढ़ता है, इसीलिए हमने जो बात करी कि अनैतिक और अवैध कार्यों द्वारा ही धन प्राप्ति जो है हम यहाँ ज़्यादा देख पाते हैं, खासतौर से जब वो करियर के लिए जिम्मेदार हो जाए। तो ये परिस्थिति जो है बृहस्पति यहाँ उत्पन्न कर सकता है जब उसका नीच भंग ना बन रहा हो, पर शनि के द्वारा उसको बल की प्राप्ति है।
अगले केस के बारे में बात करते हैं यहाँ पे कि अब ये आखिरी केस है, तीसरा प्रकरण, जिसमें हम बात करेंगे कि बृहस्पति का नीच भंग नहीं है किसी भी तरीके का, और साथ ही साथ उसको शनि का भी कोई सपोर्ट नहीं है। यानी कि बृहस्पति नीच राशि में तो था ही, और शनि जो है वो खराब स्थितियों में चला गया, खराब राशियों में चला गया, मान लीजिए वो भी नीच का हो गया, उसको कोई भी सपोर्ट नहीं है, खराब भावों में दोनों ग्रह बैठ रहे हैं, या खुद भी पीड़ित हो जाते हैं दोनों ग्रह कि छठे आठवें बारहवें भाव में बैठे हैं, या पाप कर्तृ योग में जा रहे हैं, भीषण पाप कर्तृ योग बनता है, मृत्यु भाग में चले जाते हैं, अस्त हो जाते हैं, वक्री हो जाते हैं, गुरु चंडाल योग बना लेते हैं, ऐसी खराब परिस्थितियों में चले जाते हैं ये, तो ये उस स्थिति उतनी ही निगेटिविटी की ओर बढ़ती चली जाएगी। तो यहाँ पे जो निगेटिव एस्पेक्ट है, निगेटिव इंटेंसिटी है, ये बहुत बहुत ज़रूरी है। हर व्यक्ति के लिए ये अलग अलग होगी, ये पर्सन टू पर्सन चेंज होती है, वेरी करती है। तो यहाँ पे जितनी ज़्यादा निगेटिविटी दिखाई पड़ेगी, जितनी कंडीशंस हमने बात करी वो फुलफिल अगर होती चली जाती है तो उतना निगेटिव इम्पैक्ट बृहस्पति के ऊपर बढ़ता चला जाएगा, यानी कि उसके पास अब शक्ति की भारी मात्रा में कमी हो जाएगी, वो पूरी तरीके से बलहीन होता चला जाएगा। अब जब बलहीन होगा तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ उत्पन्न करता है। और ख़ास तौर से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि लग्न के स्वामी और चंद्र को ज़रूर देखें इस परिस्थिति में ख़ास तौर से, क्योंकि वो हमारा व्यक्तित्व है, हमारी मानसिकता, हमारी विचारधारा है। अगर वो भी दूषित हो जाते हैं, प्रदूषित हो जाते हैं, अच्छी स्थिति में नहीं जाते हैं, तो मानसिकता और व्यक्तित्व दोनों खराब कर देंगे। और बृहस्पति ऑलरेडी कारक होता था हमारे अच्छी आदतों का, तो वो काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसान पहुंचाता है व्यक्ति के व्यक्तित्व को। तो ये परिस्थिति को जो है, जिन परिणामों की अब हम आगे बात करेंगे, ये इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये इस तरह इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे समाज में, इस विश्व में ऐसे लोग हैं और हमारे इर्द गिर्द हैं, और कई बार हमारी जान पहचान में भी निकलते हैं। तो इसका अर्थ क्या है कि कोई ना कोई ग्रह जिम्मेदार ज़रूर होगा जो ऐसी परिस्थितियां दे रहा है उस व्यक्ति को, और बृहस्पति उसमें से एक है जिस परिस्थिति की आज हम बात करने जा रहे हैं। ज्योतिष जो है, जो कुंडली होती है वो व्यक्ति का एक आईने की तरह होती है, मिरर, वो हमारे रिफ्लेक्शन को दिखाती है कि जब हम जैसे हैं तो हम कैसे, कितना भी दुनिया से हम अपने आप को छुपा सकते हैं, अपने आप को अपने आप से नहीं छुपा सकते हैं। तो ये बृहस्पति के जो लक्षणों की अब हम बात करेंगे, ये परिस्थिति बहुत ज़्यादा खराब मानी जाती है। अगर नीच भंग नहीं है, शनि और बृहस्पति पीड़ित हो जाते हैं, लग्न का चंद्र, लग्न का स्वामी और चंद्र ये भी पीड़ित हो जाते हैं, तो बहुत खराब स्थिति मानी जाती है और इसमें भारी मात्रा में जो है नकारात्मक परिणाम जीवन में दिखाई पड़ते हैं। अब वो कौन से परिणाम है उनके बारे में जानते हैं, पर मेरा एक मेरी एक चेतावनी है यहाँ पे, वो ये कि आप जो है किसी भी कंक्लूजन पे डायरेक्ट मत आइएगा। ख़ासतौर से जो लोग ज्योतिष में बिल्कुल नए नए होते हैं वो उस उनके अंदर ये ज़्यादा टेंडेंसी दिखाई पड़ती है कि वो किसी भी कंक्लूजन पे तुरंत आ जाते हैं बिना कुछ सोचे समझे। ऐसे नहीं करें। यहाँ पे हम जिन चीज़ों के बारे में जान रहे हैं उसको ज्ञान के रूप से लीजिए, पर ये स्थितियाँ जो है दिखाई पड़ती हैं, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो अब यहाँ पे कौन कौन सी परिस्थितियाँ उनके बारे में देखते हैं। अगर ये परिस्थिति हुई कि बृहस्पति नीच भंग नहीं बनाता है, शनि पीड़ित है और चंद्र और लग्न के स्वामी भी कमज़ोर हो रहे हैं, तो ये बहुत ख़राब स्थिति मानी जाती है। लक्षण अब बात करते हैं। यहाँ पे षड्रिपु की मात्रा बहुत बढ़ेगी। षड्रिपु का अर्थ यह है कि छह विकार जो व्यक्ति के भीतर कहे गए, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, इन छह विकारों में से कोई एक या एक से अधिक की मात्रा शरीर में भारी मात्रा में बढ़ी हुई होगी, बहुत ज़्यादा बढ़ती है, जिसमें से जो है जिसकी मात्रा बढ़ी होगी उसी के इर्द गिर्द व्यक्ति की जो है पर्सनैलिटी बनती है, उसी के इर्द गिर्द उसका व्यवहार होता है, उसी के इर्द गिर्द उसकी जो है मानसिकता बन जाती है। तो काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, मद है, मात्सर्य है, इन छहों में से कोई भी एक या एक से अधिक निश्चित रूप से बढ़ा हुआ होगा। और इंद्रियों पर कोई नियंत्रण नहीं होना, क्योंकि षड्रिपु अगर बढ़ा हुआ है तो इंद्रियों पर नियंत्रण का सवाल ही नहीं उठता। अगली चीज़ आती है कि भौतिकता में अंधापन देता है, ब्लाइंडेड बाय मटीरियलिज्म, सिर्फ और सिर्फ भौतिकता ही भौतिकता दिखाई पड़ती है और कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता। अगली चीज़ आती है अत्यधिक स्वार्थपरता, कपट, कुटिलता, चारित्रिक पतन, अनेक बुराइयां या ऐब जो है व्यक्तित्व में देखने को मिल सकती हैं। बुरी लतें, खासतौर से नशे की लतें हैं, सेक्सुअल एडिक्शंस हैं, ये हम इससे देख सकते हैं। भ्रष्टता है, विश्वासघात है, अति संकीर्ण विचारधारा है। शिक्षा या तो बाधाएं बहुत होंगी या होगी ही नहीं शिक्षा किसी भी तरीके की। व्यावसायिक और आर्थिक प्रगति जीवन में नहीं होती। पद है, प्रतिष्ठा, इसकी प्राप्ति नहीं। वैवाहिक जीवन में भारी समस्या है, खासतौर से महिलाओं के केस में अगर ये है तो ये वैवाहिक जीवन को पूरी तरीके से ख़राब कर देगा। या तो डिवोर्स दे सकता है, या एक से अधिक विवाह दे सकता है, या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स दे सकता है। और इसे महिलाओं नहीं, ये पुरुषों के केस में भी मैं बता रहा हूँ, ये दोनों के केस में, पर महिलाओं के केस में क्योंकि वो माना जाता है कारक, इस वजह से इंपॉर्टेंट ज़्यादा बनता है, पर दोनों के केस में है ये। और ऐसी परिस्थितियाँ जो है वो वैवाहिक जीवन में उत्पन्न करता है। संतान से परेशानियाँ, बृहस्पति संतान का कारक है, या तो संतान होने में भारी समस्याएं, या संतान जब हो जाए तो उसका स्वास्थ्य को परेशान कर सकता है, या संतान हानि के योग अगर बन रहे हैं तो उसमें भी ये सहायक ग्रह बन जाएगा, या आ, संतान से आ, जीवन में बहुत ज़्यादा खराब संबंध, very bad relations with the children, कोई सपोर्ट नहीं, हमेशा लड़ाई झगड़े फसाद, ऐसी जो है संतान के साथ, अपने बच्चों के साथ जो है रिलेशन बनाता है अगर वो कमज़ोर है, ऐसी ऐसी स्थिति में है। साथ ही साथ लोगों का हमेशा निरादर करते हैं, छोटे हों बड़े हों कोई भी हो, किसी का आदर नहीं, किसी के प्रति सम्मान नहीं, किसी के प्रति कोई इज्जत नहीं, ये बृहस्पति देता है।
सारे अनैतिक और अवैध कार्यों में लिप्त, किसी भी तरीके के जो अनैतिक और अवैध कार्य हैं उन्हीं में ही व्यक्ति का मन लगेगा कि किसी भी तरीके से लाओ धन बस आ जाए, पैसा आ जाए, कैसे भी आए बस आ जाए, मेरी इच्छा पूरी हो जाए, बस हो जाए, कैसे भी हो जाए, बस हो जाए। ये ये परिस्थिति, ये जो मानसिकता है ये बृहस्पति देता है। जीवन में कोई सुख नहीं, अगर कोई मोमेंट्री दिखाई भी पड़ रहा है आगे ख़त्म हो जाएगा। शरीर की बात करें, लीवर है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम में अनेकों जो है बीमारियां होती हैं, कुछ भी हो सकती हैं उसमें। लीवर की भी कई टाइप की बीमारियां होती हैं, कोई भी दे सकता है वो। थायराइड की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, इसके अलावा भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो कि शरीर को शारीरिक रूप से परेशानियां देता है, या कोई लाइलाज बीमारी है वो भी बृहस्पति यहाँ देता है अगर वो कमज़ोर हुआ तो। ये जो लक्षण है बहुत नकारात्मक है, मानते हैं इस बात को, पर इसीलिए मैंने आपको पहले कहा कि चेतावनी थी कि आप जो है पहले बृहस्पति की स्थिति का सही आकलन करें, चंद्रमा और लग्न के स्वामी को देखें, उसके बाद किसी निष्कर्ष पर आएँ। डायरेक्ट किसी कंक्लूजन पे आना जो है बहुत ख़राब स्थिति होती है, जिसमें कि आपका विश्वास एक तो ज्योतिष से भी उठ जाता है और अपने आप से भी उठ जाता है कि आप अपने ऊपर शक करने लगते हैं। वो मत करिए, क्योंकि ये स्थिति हम यहाँ देख रहे हैं, क्योंकि समाज में ऐसे लोग हैं, हम इसे डिनाई नहीं कर सकते, ये फैक्ट है, ऐसे लोग हैं। तो इसको और जैसा मैंने कहा ज्योतिष एक आईना है, वो दिखाता है आप जैसे हैं वो दिखाएगा। आप समाज में कितना भी अच्छा बनने का प्रयास करें, पर अगर आप अंदर से जो है आपके अंदर कमियां हैं तो आप दुनिया से छुपा सकते हैं, अपने आप से नहीं छुपा सकते। तो ये जो स्थिति है और ये ज्योतिष पूरी तरीके से दिखाता है। इसीलिए मैंने यहाँ तीन केसेस की बात करी और आप देख सकते हैं कि कितना वाइड वेरिएशन है इसमें। एक तरफ कहाँ बृहस्पति अगर नीच भंग बनाता है तो कितने ज़बरदस्त परिणाम देता है, जीवन में बहुत ऊंचाइयों तक लेके जाता है। एक बेस्ट केस जो यहाँ पे मुझे एग्जाम्पल के तौर पे भी याद आ रहा है, बराक ओबामा जी की कुंडली, शनि और बृहस्पति लग्न में है, मकर लग्न की कुंडली है, लग्न में शनि और बृहस्पति हैं, दोनों साथ में है। He was the U S president for two consecutive terms, लगातार दो बार यू एस प्रेसिडेंट रहे, उससे पहले भी सेनेटर रहे और लॉयर रहे। लॉ के लिए बड़ी अच्छी स्थिति होती। तो एक तरफ आप देखिए कि कहाँ पे जो है वो बृहस्पति नीच राशि में होने पर कितनी ऊंचाइयों तक लेके गया, कितनी ऊंचाइयों तक। सचिन तेंदुलकर जी की कुंडली में खेल जगत में उन कितने ऊंचाइयों पे हैं, उनको गॉड ऑफ क्रिकेट माना जाता है। तो उनके केस में भी बृहस्पति का पूरा नीच भंग है। पर वही मैं यहाँ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक तरफ तो बृहस्पति के पास यहाँ काबिलियत होती है कि वो शिखर तक पहुँचा दे या पूरी तरीके से गर्त में गिरा दे, और ये अति संवेदनशील स्थिति है, इसलिए इसमें बहुत बारीकी से विश्लेषण करिएगा। यहाँ पे मैंने आपको हर कंडीशन बताई है और इसीलिए इसको ध्यान में रखते हुए आकलन करिए बृहस्पति का की स्थिति का। तो किसी को डराने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं भाई तुम्हारा बृहस्पति तो ऐसा है, तुम्हारे जीवन में ऐसा हो जाएगा, ऐसे नहीं। आप उसका आकलन करिए, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है। किसी व्यक्ति को जो है कभी भी एक एक तरीके से झूठ नहीं बोलना चाहिए, जो भी है जैसी भी स्थिति है उसको बताएं, पर सही बताएं, गलत नहीं। तो ये हमने आज बहुत बारीकी से देखा कि बृहस्पति नीच राशि में होता है तो कैसे परिणाम देता है, और वेरिएशन आप देख सकते हैं खुद पर खुद ये कहाँ एक तरफ शिखर में पहुंचाता है, कहाँ एक तरफ बिल्कुल गर्त में गिराता है। तो ये उसकी स्थिति पर निर्भर करता है, और कुंडली ओवरऑल भी बहुत बहुत जिम्मेदार होती है इसके लिए। तो इस इस और इस वीडियो में मेरा पर्पज़ यही है कि आ, ये स्थिति जो है ये बहुत बहुत संवेदनशील है। बृहस्पति एकमात्र ग्रह, जैसा मैंने कहा, बहुत महत्वपूर्ण है। अगर ये कमज़ोर हो गया तो ये जीवन में बहुत सारे सभी क्षेत्रों को नकारात्मक रूप से अफेक्ट कर देगा। इसीलिए मेरे ख्याल से अब आप समझ चुके होंगे काफ़ी हद तक बारीकी से कि कैसे परिस्थितियां बृहस्पति जनरेट करता है, और हमने तीन केसेस के माध्यम से इसको समझा है, अलग अलग केसेस जब बन रहे हो कुंडली में तो। तो मेरे ख्याल से आप बहुत आज समझ चुके होंगे कि बृहस्पति कैसे परिणाम देता है मकर राशि में होने पर। तो यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी वेबसाइट और Facebook page पर भी जा सकते हैं। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार और धन्यवाद।